जल सत्याग्रह करने के लिए सरकार ने हमको मजबूर किया है। पिछले डेढ़ वर्षों से बराबर Uttar Pradesh की सरकार से और माननीय मुख्यमंत्री जी से हम लोग विनियमितीकरण, संपूर्ण समायोजन और नियमावली संशोधन की मांग कर रहे हैं, आयु सीमा शिथिलता की मांग कर रहे हैं। लेकिन मुख्यमंत्री जी ने चार बार आश्वासन दिया, एक बार भी कोई कार्रवाई नहीं हुई। मुख्यमंत्री जी का आदेश राजस्व अनुभाग सात में डंप हो जाता है जाके, कोई सुनने वाला नहीं है। जो लेटर मुख्यमंत्री जी के को दिया जाता है वो जिलाधिकारी Kanpur को भेज दिया जाता है, जबकि निर्णय शासन को लेना होता है। हमारे साथ धोखा हो रहा है। मुख्यमंत्री जी की छवि को खराब करने का काम शासन के लोग कर रहे हैं। हम आज जो जल सत्याग्रह कर रहे हैं, इसका उद्देश्य सिर्फ इतना है कि मुख्यमंत्री जी तक हमारी बात को पहुँचे और वो हमारे साथ न्याय करें। उन्होंने चार बार आश्वासन दिया है, कम से कम उस आश्वासन की लाज रखें और हमारा विनियमितीकरण, संपूर्ण समायोजन और आयु सीमा शिथिलता को स्वीकृति प्रदान करें।
जब बातें नहीं सुन रही तभी तो सत्याग्रह करना पड़ रहा। और हमारी बातें सुन ले, हमको नौकरी दे दे तो कोई ज़रूरत नहीं इसके।
कब तक बैठे रहेंगे ऐसे?
बैठे रहेंगे जब तक हमारा काम नहीं होगा।
लगता है सरकार बात सुनेगी आपकी?
हाँ, सुनना तो चाहिए। माननीय मुख्यमंत्री जी इतने दयालु हैं कि हमारी बात ज़रूर सुनेंगे।
जल सत्याग्रह करने के लिए सरकार ने हमको मजबूर किया है। पिछले डेढ़ वर्षों से बराबर Uttar Pradesh की सरकार से और माननीय मुख्यमंत्री जी से हम लोग विनियमितीकरण, संपूर्ण समायोजन और नियमावली संशोधन की मांग कर रहे हैं, आयु सीमा शिथिलता की मांग कर रहे हैं। लेकिन मुख्यमंत्री जी ने चार बार आश्वासन दिया, एक बार भी कोई कार्रवाई नहीं हुई। मुख्यमंत्री जी का आदेश राजस्व अनुभाग सात में डंप हो जाता है जाके, कोई सुनने वाला नहीं है। जो लेटर मुख्यमंत्री जी के को दिया जाता है वो जिलाधिकारी Kanpur को भेज दिया जाता है, जबकि निर्णय शासन को लेना होता है। हमारे साथ धोखा हो रहा है। मुख्यमंत्री जी की छवि को खराब करने का काम शासन के लोग कर रहे हैं। हम आज जो जल सत्याग्रह कर रहे हैं, इसका उद्देश्य सिर्फ इतना है कि मुख्यमंत्री जी तक हमारी बात को पहुँचे और वो हमारे साथ न्याय करें। उन्होंने चार बार आश्वासन दिया है, कम से कम उस आश्वासन की लाज रखें और हमारा विनियमितीकरण, संपूर्ण समायोजन और आयु सीमा शिथिलता को स्वीकृति प्रदान करें।
जब बातें नहीं सुन रही तभी तो सत्याग्रह करना पड़ रहा। और हमारी बातें सुन ले, हमको नौकरी दे दे तो कोई ज़रूरत नहीं इसके।
कब तक बैठे रहेंगे ऐसे?
बैठे रहेंगे जब तक हमारा काम नहीं होगा।
लगता है सरकार बात सुनेगी आपकी?
हाँ, सुनना तो चाहिए। माननीय मुख्यमंत्री जी इतने दयालु हैं कि हमारी बात ज़रूर सुनेंगे।